हाए जालकलम या आलिए ड्यक्स वीडियो को बताऊंगा आपके से गूगल मैप पे अंदर अपने घर या फिर अपने दुकान का नाहम डॉप्लोड करना चाहते यह बीडियो पूरां उत्का वीडियो में मैं आपको जनकारी देदूंगा तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करते हैं ऐसी और यहां पर अप्डेट लिखा रहां तो आपको डेट कर लेना सबसेस करने इक बाद इसे 3 लैनो करना है तो दोस्तो जैसी सब्लिकेसन को ही इसवान लेटाइके लिफार Спेश फर्र करेंगे यह आपके कुछ आसा इंटर्फेस आएगा जैसी दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ से आपको सलेक्ट करना है बिजनस और लेंड मार्ट जैसी आप यहाँ पर देख सकते हैं प्लेस नेम तो अगर आपके घर का नाम है या फिर अगर आपकी कोई दुकान है अगर उसका जो कुछ भी नाम है यह स्ट्रीट अड्रेस का तो यानि यहाँ पर आपको अपना अड्रेस टाइप करना है जहां भी आपके घर या दुकान है वहां का अड्रेस आपको टाइप करना है अगर दोस्तों आप अपने घर या दुकान में है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर लोकेट क को क्लिक करना है जैसे आप यहांपे क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों कई सारे कट करी आ जाएंगे यहां प्रेट्टो आप करने के बाद यहां देख सकते हैं और यहांसे आपकी स्वाइट करेंगे तो यहां से आप select करेंगे swapping center तो जैसे आप swapping center select करेंगे उसके बाद नीचे आपको कई सारे option फिलेप करने को बोलेगा यहां पर लिख सकते हैं अगर आपको कोई phone number है यानी phone number से अगर आपको कोई contact करना चाया तो contact कैसे करेगा इसलिए यहां पर प्लोड करेंगे लेकिन दोस्तों यहां पर मेरा कोई वापिंग सेंटर नहीं है मेरा घर है इसलिए मैं यह से फिर से home select कर लेता हूं home select करने के बाद यहां पर देख सकते हैं ऊपर done करने का icon करने का icon बना है तो आपको उसपर simply click कर देना है जैसे आप यहाँ पर Click करेंगे उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं Place जो है seinen Map में Update हो चुछा है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो Rate Color में Sign बना हुआ वो यहाँ पर Indicate कर रहा है याँ दिखा रहा है कि आपने जो अपने घर का नाम यहाँ पे Google Map में अपलोड किया है वो अपलोड हो चुका है लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे आपके अलवा कोई और सर्च करता है तो यहाँ पे जो आपने अपना घर का नाम अपलोड किया में वो उसे नहीं देखेगा क्योंकि दोस्तों अपडेट होने में 24 गंटे लगते गूगल पहले इसे रिव्यू करेगा देखेगा अगर उसे सब कुछ सही लगा तो बाद में वो इसे अपरूब कर देगा दोस्तों अपरूब होने के बाद हो सकता है गूगल की तरफ से आपके पास मेल आ जाए कि आपने जो अपना नाम डाला है ड्रेस का वो अपरूब ह हो चुका है और दोस्तों होने के बाद जो भी आपके घर का नाम सर्च करेगा मैं उसे दिखने लगेगा तो दोस्तों यह थी छोटी सी ट्रिक जो मैंने आपके साथ शेयर की उमीद करता हूं आपको पसंद आए होगी एकर दोस्तों वीडियो पसंद आतो वीडियो को बाइ